आलो जी मैं कपूर अंटी आज आपके लिए लेके आई हूँ ये बेसिक वनीला केक की रेस्पी जो की बनाना बहुत ही असान है। और घर में जो भी आपके चीज़े हैं उससे बहुत अच्छे से बन जाता है। आपको ये बहुत ही सस्ता पढ़ता है। के लिए स्पॉंजके कहता है तो ये उसके लिए बहुत ही असादी से बनता है कोई जढ़ा ने के दुरूरत नहीं कोई जञजट नहीं है और मिंटों में बन कर तियार हो है तो केक बनाने है सब बनाने करते हैं department को परिखेड़र क्शलिग करना रख दें हम सब्सक्राएं कहलें हैं तो कुकर मैं किया करें वह थैसे अगते हैं ले और और अगर आपके पास रिंग नहीं है तो आप इस तरह की कोई टोरी भी रख सकते हैं तो ज़रुरी नहीं है कि आप नमक डालें तो भी ही दालें अगा तो भी आप अच्छा बनेंगा नमक डालने से क्या है जो ही ट है वो even कोई छेदवेद हो तो इस तरह से अभी हम आउन करके आप रखेंगे 10 मिनट के लिए जैसा कि मैं हमेशे बोलती कि यह की बहुत जल्दी बन जाता है तो इसलिए केक बहुत जल्दी बन जाता है तो जुरूरी है कि हम इसकी सबसे पहले वाली प्लाइनिंग कर ले तांकि केक के लेकल बीट होने के बाद हमें क jestem आपको प्रिषय्ट करना रख दिया है अपना और उसके बाद हमें अपना आपना पन न है बोलती करने के लिए हमें इसके नीचे लगाना है अच्छे से तेल लगाना है आप 2 तरीके है एक तो यह है कि इसके ऊपर मैदे को دस्ट कर लो तो उससे के leść चिप रहना चैपिव समय और आज तभी तरीका यह है कि आप इसको बटर पे पर को क्या है साइज का काट के इसके नीचे जो है बटर पेपर सेट कर दो बटर पेपर सेट करने अको निकलाएगा इसके उपर भी थोड़ा आसा यो तेल लगा गा गएымारा जो हम मैदा लेना है यह हमें बिल्कु लेवल्ड वाला लेना है ना कि बहुत उपा तक भरा हुआ तो तेड़ कप जो है मैदा आप लेंगे कोशिश होरो की मेजिरिंग कप यूज करें तभी आपका केक जो है बहुत प्रफेक्ट बनेगा ने तो अपका टोरी भी यूज कर सकते है तो इसके बाद इसमें हम डालेंगे जो है हाफ टी स्पून जो है वो बेकिंग सोडा का जो कुकिंग सोडा जिसे हम कहते है इसको अगें बैलेंस करके करना है और एक जो स्पून है वो हम इसमें डालेंगे बेकिंग पौडर का आपको यह बहुत ध्यान रखना है कि आपका बेकिंग पॉडर बहुत पुराना नहीं होना चाहिए नहीं तो इसकी स्टेंथ कम हो जाती है और आपका केक अच्छा नहीं बनता तो एक स्पून हम इसमें डाल रहे हैं बेकिंग पॉडर की और इसके बाद हम इसको चान लेंगे है अब हम वै्ट इंग्रीडंट की जो है वो टिआरी करते तो वैट इपढ़े ऐप से हम सब्सक्राइम कर रहे हैं वन कप थिक वला नहीं जो यह你 यह तो ज़्यादा यहां टाज़ा होना चाहिए हैं नहीं कड़ी जैसा खट़ा होना में मीडियम यहां डालेंगप इसमें ड्राइ इंग्रीडेंट में यूज होती है यह 3-4 से लेके 1 कप तक आपको शुगर डालनी है जैसे मैं कम शुगर खाती हूं तो मैं यहां 3-4 के करीब डाल रही हूं आप अगर थोड़ा से अच्छी कुछ शुगर खाते है तो आप 1 कप इसमें डालिए और उसके बा हमने अभी कि देल करने चाहिए कोई ढालें इतना से लिलका कुछ बना दा नहें कि आसकर बीटी करने की में और कैसे आफेश करने के कुछ bisa का हमतलि यह हां लिए यह क्यों तो मिनट हुए है उसके बार हमें नकनी relate 2 पार आख कि हमें इसको अच्छे से बीट कर लेना है ताहां कि एक से दो मिनट तक है इसंवें डालना है एक से आफ से वन टीज्पून जो है वो वनीला असेंस का यहां अगर आप कोई दूसरा केक बनाना चाहते हैं तो आप दूसरा essence भी डाल सकते हैं पर जनरली जो केक है उसमें जो है वनीला essence ही यूज होता है तो इस तरह से हमने वनीला essence डालकर इसको अच्छे से बीट कर लेना है बस यहीं एक बीटी करनी है हमें एक दो मिनट के फिर हम इसको cut and fold से जो है वो beat करेंगे cut and fold का मतलब ऐसे किया फिर cut किया ऐसे किया इसको cut किया इसको बहुत ज़्यादा हमें beat नहीं करना है नहीं तो यह gluten छोड़ देगा और हमारा cake अच्छा नहीं बनेगा तो इस तरह से हमने थोड़ा सा इसको करके बाकी का जो है वो थोड मिख्याराण करें है तो इस तरह से हमने साध्माइडा डाल दिया है और को दीरे हाथ से सब Elogi देगे Τ इसले जनाक से लिखे जाना है इस तरह कट कर देना है तांकि इसमें जो यह वह बाहर निकले और एक ईक करना है तो इस तरह से हम Papi तो अगर आपने मिक्स करने के पड़ आप यह देखिए कि आपका जो मेटीरियल है वह थोड़ा गाड़ा है केक जैसी कंसिस्टेंसी का नहीं है तो एक दो चमच आप दूद के एड़ करकर इसकी कंसिस्टेंसी को सेट कर लीजिए क्योंकि मैदे मैदे पर डिपेंड करता है इसलिए हम इसमें यूज कररे हैं क्रीब वन टेबल स्पूझ के क्रीब दूद क्योंकि वह कंसिस्टेंसी जो राध्र के लिए यूज करना पड़ा है अ इस तरह से आप कभी भी आपका ट्रैबल स्पूझ जो है वह स्टैंडाई पर होना चाहिए और इसकी तो अश्टेंस इसे हमारी ऐसे रणिंग सी आनी चाहिए बिल्कुल बहुत जादा फ्लोइंग नहीं आनी चाहिए इस स्टेज पर हम इसको अपना जो हमने टिन ट्यार किया था उसमें हम डाल देंगे और इसको बेकिंग के लिए उसके बाद इसके बाद इसके एयर पॉकेट को निकालने के कि लिए इसको थोड़ा सा जो है इस तरह से तीन चाहल बार कर लिए उसके बाद अभी हम इसको रखेंगे वникиं के लिए हमारा कुटर बहुत बड़िया से प्री हीट हो गया है देखिए बहुत अच्छे से प्री हीट हो गया है तो इसके बाद अब हम इसको रखकर इसको बंद करेंगे और 30 मिनट के लिए हम इसको रखेंगे क्रीब लो फ्लेम पर 30 मिनट हम इसको लो फ्लेम पर रखेंगे उसके बाद हम चेक करेंगे कि हमारा केक बना है या नहीं देखिए हमारा केक इतना बढ़िया से फूल गया है 40 मिनट्स हो गया है हम इसको खोल कर देखते हैं कि हमारा केक बनाए के नहीं उपर से देखने से तो लग रहा है कि बन गया है पर असली टेस्ट तब होगा जब हम इसमें तुथ पिक लगाएंगे तो एक बढ़े निकालना है तो देखें बिल्कुल अवह तुथ पिक आ रहा है अगली दिहान में रखनी कि कभी भी इसको गयस को हम बंद करेंगे कभी भी केक को जो है एक दम से गरम गरम बाहर नहीं निकालना इसको आदे गंटे के लिए थंडे होने रखना है और आगर आपको करनी है तो कम सकम तीन चार घंटे जो है वो ठंडा होना चाहिए तो अभी जो है इसको मैं ठंडा होने दूंगे फिर मैं आपको दिखाऊंगे कि निकाल के कि हमारा केक जो है कैसे असानी से निकल आता है और कैसे कितना बढ़िया फ्लफी केक स्पॉंजी बना है हमें आदा घंटा हो गया है केक हमारा बहुत ठंडा हो गया है कि इतने देखो साइड के फिर भी ऐसे थोड़ा साइड से पिक कर लेना है तांकि थोड़ा सा अंदर की तरफ जाकू को प्रेस करना है तांकि अगर कहीं से चिपका हो तो वह अच्छे दिकल जाए और इसके कितना बढ़िया वनीला स्पॉंज केक बनकर रेडी हो गया है कितना बिल्कुल बीट करने की जादा जुरूरत ने पड़ी है और घर की सारी चीजों से बहुत सस्ते में ये वनीला केक बन जाता है वनीला बेस और इसके बाद आप जैसी चाहें वह आइसिंग कर सकते हैं ये होता है हर केक का तो ये केक बनाना आपको जरूर आना चाहिए मैं आशा करती हूं कि इस वीडियो से आपको बहुत मदद मिली होगी तो फिर बनाईए और मुझे बताईए कि आपका ये वनीला बेस एगलिस जो है वो कैसा बना